बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Convolutional neural network में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। पहले हम python के ऊपर देखेंगे कि convolutional neural network का काम क्या है और ये किस तरीके से हमें हेल्प आउट करता है to understand the image analysis. फिर हम वापस जाएंगे और इसकी थ्योरेटिकल पार्ट को भी समझेंगे। आज के इस कोड के अंदर आपको जितनी भी चीज़ें समझाऊंगा मैं, प्लीज़ इसको अपने गोश गुजार ज़रूर रखिएगा, दिमाग में बिठा के रखिएगा और नोटबुक के अंदर लिख के रखिएगा। Convolutional neural network का मेन काम ये होता है कि ये इमेज डेटा को डील करते हैं। ये न्यूरल नेटवर्क्स की एक टाइप है जो इमेज एनालिसिस के ऊपर काम आती है। अब यहाँ पे मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ, you can see the screen, और इस स्क्रीन के ऊपर हम देख सकते हैं कि हमारे पास कित, कितनी किस्म के जो हैं वो convolutional neural network जो हैं वो पाए जाते हैं।
गोशगुजार ज़रूर रखिएगा, दिमाग में बिठा के रखिएगा और नोटबुक के अंदर लिख के रखिएगा। Convolutional neural network का मेन काम ये होता है कि ये इमेज data.
ठीक है, so we will see that कि हमारे पास कौन कौन से convolutional neural network है, and then we will proceed with the thing. अब यहाँ पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि convolutional neural network का ये वाला कोड आपके सामने हाजिर है। I will provide you this code, so don't worry about that अगर आपके पास ये कोड नहीं है। Convolutional neural networks are a class of deep neural network commonly used in image recognition and processing. Image को प्रोसेस करने के लिए भी और इमेज को रिकग्नाइज करने के लिए भी convolutional neural network का यूज़ किया जाता है। When discussing CNNs, यानी कि convolutional neural network, several key terms and concepts must be in your mind. सही है, जिसमें काफ़ी ज़्यादा ऑपरेशंस हैं, ख़ासतौर पे कर्नल क्या होता है, फिल्टर क्या होता है, फोकस करना किसी चीज़ को क्या होता है और किस तरीके से ये सारा कुछ प्रोसीड होता है। लेकिन आज के इस लेक्चर के अंदर आपको पहले इसकी आर्किटेक्चर दिखाई जाएगी एंड then आने वाले लेक्चर्स के अंदर हम देखेंगे कि किस तरीके से ये neural network काम करते हैं। So <clears throat> let me show you the code. तो ये जनाब कोड आपके सामने हाजिर है। अब इस कोड के ऊपर बात करते हैं एंड ओके, तो आप देख सकते हैं कि जी यहाँ पे import TensorFlow as T F आपने पहले करना है सबसे, ठीक है। तो मैं सिर्फ कोड आपको समझाऊंगा और फिर हम इसके ऊपर दोबारा से वापस भी आएंगे। Import TensorFlow as T F, ठीक है, यहाँ पे क्लियर हो गया। एंड then आपने फ्रॉम फ्रॉम TensorFlow Keras को इंपोर्ट कर लेना और मैटप्लॉटलिब को भी इंपोर्ट कर लेना, ठीक है। और हम जिस डेटा सेट पे काम करने वाले हैं वो है एमनिस्ट का डेटा सेट। तो load the MNIST data set. हमने एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन, एक्स टेस्ट और वाई टेस्ट, ये ऑलरेडी एमनिस्ट का डेटा सेट ऑनलाइन मौजूद है, इसके ऊपर हम काम कर रहे हैं और इसको हमने लोड कर लेना है, ठीक है। सो ये इसी तरीके से जैसे हम सी बॉर्न के अंदर से डेटा सेट को लोड किया करते थे। फिर हमने क्या किया, इस डेटा सेट में जो जो हमारे पास डेटा सेट की फिगर्स हैं उनको हम देखते हैं। अब ये जो एक एग्जाम्पल है, ये हैंड रिटन डिजिट्स की एग्जाम्पल है, ये ऑलरेडी एक डेटा सेट अवेलेबल है ऑनलाइन, आप इसको यूटिलाइज करके हैंड रिटन डिजिट को क्लासीफाई कर सकते हैं। यानी कि लोगों ने इमेजेस को लेके हैंड रिटन लिखने के बाद उनकी तस्वीरें लेके उसको अपने पास सेव किया और फिर उन्होंने हैंड रिटन डिजिट्स को बाद में रिकग्नाइज करना शुरू किया। So based on that analogy आप यहाँ पे सबसे पहले तो डेटा को लोड करते हैं, ठीक है, फिर बाद में उन इमेजेस को यहाँ पे प्रिंट कर लेते हैं। ये हमने इमेजेस को प्रिंट कर लिया। अब हमारे पास होता क्या है कि जो डेटा सेट है उसकी शेप हमने देखनी है, ठीक है। सो हमारे पास एक एक्स ट्रेन है और एक है एक्स एक्स ट्रेन की शेप जो जीरो इंडेक्स के ऊपर है, और हमारे पास यहाँ पे एक्स टेस्ट भी है। तो हमारे पास एक्स ट्रेन और एक्स टेस्ट का जो डेटा है, we have sixty thousand images in the training set and ten thousand images in the testing data set. तो हमारे पास टोटल जो डेटा सेट है ये सत्तर हज़ार इमेजेस का डेटा है, यानी कि ये जो इमेजेस हैं, एक इमेज, दो इमेज, तीन, चार, पाँच, ये सत्तर हज़ार इमेजेस हैं। साठ हज़ार हमारी टेस्ट डेटा में है और हमारे पास दस हज़ार जो हैं वो ट्रेनिंग, साठ हज़ार हमारे पास ट्रेनिंग डेटा में है, दस हज़ार हमारे पास टेस्टिंग डेटा में है। इमेज का साइज़ है अट्ठाईस बाई अट्ठाईस पिक्सल्स। अट्ठाईस बाई अट्ठाईस पिक्सल्स क्या होते हैं, जब थ्योरेटिकल पार्ट में आपको बताऊंगा देन यू विल अंडरस्टैंड। तो हमने ये इमेजेस का डेटा सेट रख लिया, ये इसकी शेप हमारे पास आ गई एक्स ट्रेन की साठ हज़ार की, ये वाई ट्रेन की आ गई साठ हज़ार की। तो हमारे पास एक्स ट्रेन यानी कि इमेजेस का डेटा, जो इमेजेस हैं वो हमारे पास ये हैं, वाई ट्रेन का मतलब है कि उनके लेबल्स हमारे पास हैं, ठीक है। तो ये जब हमारे पास एक डेटा सेट आता है साठ हज़ार अट्ठाईस बाई अट्ठाईस, तो ये हमारे पास इमेज के डेटा को शो करता है, ठीक है। और जैसे ही हम वाई ट्रेन की बात करते हैं तो ये लेबल को शो करता है। तो अगर हम इकट्ठा लिखें तो हमारे पास X train, Y train, X test and Y test आ जाएगा, यानी कि साठ हज़ार अट्ठाईस बाई अट्ठाईस की इमेजेस, फिर उनके लेबल्स, फिर दस हज़ार अट्ठाईस बाई अट्ठाईस की इमेजेस, फिर उनके लेबल। ये अट्ठाईस बाई अट्ठाईस क्या हैं, ये पिक्सल्स हैं। पिक्सल्स क्या होते हैं इसके बारे में भी आप डिस्कस करेंगे, डोंट वरी अबाउट दैट। अब यहाँ पे हमने क्या किया, किसी भी एक ट्रेनिंग या टेस्टिंग डेटा में से एक सैंपल को प्रिंट करवाया। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमने जो तस्वीर प्रिंट करवाई वो यहाँ पे पाँच लिखा हुआ आ गया, ठीक है, जस्ट टू शो यू। तो अट्ठाईस बाई अट्ठाईस के हैं तो हमारे पास एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस यहाँ पे आ गए, which can tell you about the data set. तो ज़ीरो से यहाँ अट्ठाईस तक ये है और यही ज़ीरो से यहाँ अट्ठाईस तक ये इसका डेटा सेट है in a squared image, right जी। तो हमने क्या किया, उन्हीं इमेजेस को पिक्सलेटेड वैल्यू के साथ यहाँ पे प्रिंट कर लिया। So now you can see कि ये आपके पास वैल्यूज़ का मैट्रिक्स आ गया, जो आपको मैंने मैथमेटिक्स के अंदर भी बताया था जब मैं मैथमेटिक्स पढ़ा रहा था कि जहाँ पे बिल्कुल ज़ीरो है वहाँ पे ब्लैक कलर है, और जहाँ पे वाइट है वो कितना वाइट है या कितना ग्रे है वहाँ पे उसकी वैल्यू चेंज होती जा रही है। सो अगर आप गौर करें हमारे पास यहाँ पे डेटा सेट यहाँ पे ब्लैक है और ये वाइट है, तो हमने इसको पिक्सेलेटेड फॉर्म के अंदर प्रिंट कर लिया। जहाँ जहाँ पे राइटिंग लिखी हुई आई थी इसको इन्वर्ट करने के बाद वो सारा एरिया डार्क, अ, वाइट हो गया या हमारे पास डार्क ब्लैक हो गया, ठीक है, और बीच में जो चीज़ें हैं वो हमारे पास ग्रे हो गई। सो अगर आप गौर करें तो यहाँ पे हमारे पास मैक्सिमम जो वैल्यू आती है वो 255 आती है, ठीक है, यानी कि जो हमारे पास मैक्सिमम वाइट, वाइटिश एरिया है वो 255 है और जो मिनिमम है ज़ीरो है, ठीक है। इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए हम क्या करते हैं, ये पूरे के पूरे जितने भी पिक्सल्स हैं ये पूरा मैट्रिक्स है, ठीक है, अट्ठाईस बाई अट्ठाईस का ये हमारे पास मैट्रिक्स है इमेज का, और हर पिक्सल की वैल्यू हमारे पास आ गई है। हमारे पास ये पाँच लिखा कैसे आइडेंटिफाई होगा कि हर पिक्सल के एक डिब्बे के अंदर आपके पास जो स्पेसिफिक वैल्यू है। हम क्या करते हैं बाद में इसको नॉर्मलाइज करने के लिए 255 पे डिवाइड कर देते हैं। जैसे हम 255 पे डिवाइड करते हैं, नाउ यू कैन सी कि यहाँ पे पाँच तो लिखा हुआ है लेकिन उसकी वैल्यू पॉइंट्स में आ गई है, ठीक है। सो अगर आप गौर करें ये पॉइंट्स में वैल्यू आ गई है इंस्टेड ऑफ 255, 256, 254, 253, जो हमारे पास ग्रे स्केल है, which we will talk about in our coming lecture. तो जैसे आप इसको देखते हैं कि आपके पास ये वाला नॉर्मलाइज हो गया डेटा, तो आप सिंपली क्या करते हैं, TensorFlow को यूज़ करते हुए अट्ठाईस बाई अट्ठाईस इमेज साइज को जो आप इनपुट शेप दे देते हैं, फिर आप C N N model prepare करते हैं। CNN मॉडल के अंदर एक आपकी इनपुट लेयर है, फिर आपके पास एक लेयर होती है कॉन्वोल्यूशनल लेयर, ठीक है, जिसके अंदर फिल्टर्स होते हैं और कर्नल का साइज होता है। फिर आपके पास आती है लेयर्स जो टू डी कॉन्वोल्यूशनल लेयर है, फिर आपके पास आती है एक पूलिंग लेयर, ठीक है, two D convolutional layer, convolutional layer two D, फिर आपके पास पूलिंग लेयर है, फिर आप इन दोनों को दोबारा से कर सकते हैं, यानी कि ये इनपुट लेयर, इनपुट लेयर के बाद ये convolutional layer and pooling layer, फिर convolutional layer and pooling layer, फिर एट द एंड आप इसको फ्लैटन कर देते हैं। फ्लैटन करने के बाद आप इसको डेंस लेयर के अंदर based on the data set आप एक्टिवेशन यूज करके एक्टिवेशन फंक्शन, तो आपके पास एक फाइनल वैल्यू आ जाती है। जब आप इसे रन करते हैं तो आपके पास कुछ इस तरीके से पैरामीटर्स रन होते हैं कि पहले जो शेप थी वो इसमें ट्रांसफ़र होगी छब्बीस बाई छब्बीस में, चौबीस बाई चौबीस में, बारह बाई बारह, दस बाई दस, आठ बाई आठ में, फिर चार बाई चार में, एट द एंड वो सिंगल अरे के अंदर फ्लैटन हो गई लेयर, ठीक है, और फिर हमारे पास प्रोबेबिलिटी की वैल्यू आ गई। This is how the neural network works कि आप एक इमेज को लेते हैं, उसके साइज को डिक्रीज करते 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 आप यानी कि ये वाला जो मैट्रिक्स है, इस मैट्रिक्स को आप क्या करते हैं, प्रोडक्ट के साथ मल्टीप्लाई करके, फिल्टर साइज और कर्नल साइज के साथ मल्टीप्लाई करके मैट्रिक्स की प्रोडक्ट लेते हैं, और वो जो प्रोडक्ट होती है मैट्रिक्स की वो ट्रांसफॉर्म होने के बाद इसको एक सिंगल वन डायमेंशनल अरे के अंदर ट्रांसफ़र कर देती है। Convolutional neural network का यही मकसद है कि वो इस पूरे मैट्रिक्स को सिंगल लेयर के अंदर या सिंगल डायमेंशन के अंदर डेटा के अंदर ट्रांसफॉर्म कर देगा।
एट द एंड आपके पास ये पूरा neural network आपको एक प्रोबेबिलिटी की वैल्यू देता है फ्रॉम मल्टी क्लासेस के ज़ीरो से लेके नौ तक, यानी कि टोटल दस आपके डिजिट लिखे जाते हैं ज़ीरो से नौ तक, तो उन सभी में से किसकी वैल्यू ज़्यादा है। अगर आप मॉडल देखें तो मॉडल कुछ इस तरीके से आपको नज़र आ जाता है एंड देन आप मॉडल को यहाँ पे <clears throat> कंपाइल भी कर सकते हैं और मॉडल को यहाँ पे आप ट्रेन करेंगे and it will then learn about the data, और आपके पास वैलिडेशन एक्यूरेसी और आपके पास जो testing accuracy, training accuracy and validation accuracy आती है and then you can actually predict some unknown value, यानी कि टू एवेल्युएट द मॉडल, और आपके पास एट द एंड फाइनली जो एक्यूरेसी आती है उसकी बेस पे आप मॉडल को सेव भी कर सकते हैं in H Y file and then you can actually see कि आपके पास किस तरीके से ये डेटा पूरे का पूरा काम करने के बाद आपको वैल्यूज़ प्रिंट करके उनको प्रिडिक्ट कर रहा है। सो, अगर आप यहाँ पे देखें, हमने यहाँ पे एक जो है वो चीज़ प्रिंट की है and then we can actually see कि इसकी प्रेडिक्शन हमें क्या बताती है, और उसकी बेस पे आप प्रोबेबिलिटी की दस वैल्यू लेते हैं, जिसकी वैल्यू सबसे हाई है वो वैल्यू आप यहाँ पे देख लेते हैं and then you can say कि ये फलां नंबर है। तो ये सारी की सारी चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी हुई हैं। द असाइनमेंट इज़ कि आपने मॉडल ट्रेन करने के बाद आपने दस स्टिकी नोट लेने हैं, उन पे अपने डिजिट्स को लिखना है अपनी हैंड राइटिंग से एंड उनकी तस्वीरें बनानी है, अट्ठाईस बाई अट्ठाईस के अंदर उन्हें कन्वर्ट करना है एट दी एंड, और फिर आपने क्या करना है, उन अट्ठाईस बाई अट्ठाईस की इमेजेस को आपने प्रिडिक्ट करवा के यहाँ पे लेके आना है। और आपने क्या करना है, at the end write the function to name the labels of predicted images, ठीक है। तो आपने क्या करना है, एक फंक्शन भी ड्रॉ करना है, ये जो लास्ट पे काम हुआ है। ये नोटबुक अभी मैं आपको uh, जो है वो पुश कर देता हूँ, देन आपको ये अभी मिल जाएगी। So I am going to write notebook of C N N, तो ये अभी मैं पुश करने वाला हूँ। ये गिटहब की रेपोजिटरी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसमें आप जाके देख सकते हैं, ये अभी पुश हो जाएगी। मीनवाइल जो चीज़ मैं आपको समझाने वाला हूँ वो ये है कि अब ये काम कैसे कर रही है। मैं यहाँ पे गूगल पे जाता हूँ, गूगल पे जाने के बाद अब हम convolutional neural network को रिवर्स इंजीनियरिंग के थ्रू देखेंगे, C N N for image classification. आप अगर यहाँ पे जाते हैं तो there are many blogs written already, so आप कोई भी ब्लॉग उठा लें, मैं आपको और भी लिंक्स दे दूंगा, TensorFlow की वेबसाइट पे भी जाके आप देख सकते हैं। So what happens actually, C N N जो है हमारे पास किस तरीके से काम करता है, you can have a look here. ये आपके पास एक इमेज होती है, ये आपके पास एक इमेज है यहाँ पे। अच्छा भाई एक मिनट रुको, अब ना आना। ये आपके पास एक इमेज है, इमेज आपने दी, यहाँ से इस इमेज को इसने कॉन्वोल्यूट किया, यानी कि आपके पास फीचर्स मैप करके पूरी की पूरी इमेज को आप एक डिफरेंट लेयर्स के अंदर ले गए। अगर बाइनरी है तो आपके पास एक ही लेयर होगी या दो लेयर्स होंगी, वाइट और ब्लैक की। अगर आपके पास आरजीबी कलर्स हैं तो तीन लेयर हैं, अगर आपके पास इससे ज़्यादा कलर्स हैं तो आपके पास डिफरेंट लेयर्स होंगी, बट आरजीबी से ज़्यादा लेयर्स नहीं होती। सो ये आप क्या करते हैं, फीचर्स उनसे मैप करते हैं, यानी कि तस्वीर को किसी और मैट्रिक्स में ले गए, फिर आपने सब सैम्पलिंग की हर फीचर की, उनको देखा, फिर सब सैम्पलिंग की उनको देखा, फिर सब सैम्पलिंग की उनको देखा। एट द एंड आपके पास एक फुली कनेक्टेड लेयर आती है जो आपको सारे का सारा डेटा जो है वो एक सिंगल वन डायमेंशनल लेयर के अंदर पकड़ा देती है। And then you can understand कि ये वाला जो डेटा है it can help us to understand the convolutional neural network. By the way होता क्या है, जैसे आपके पास कोई भी हैंड रिटन डिजिट्स आ जाते हैं, आप क्या करते हैं उन इमेजेस को फिर मैट्रिक्स के अंदर कन्वर्ट करते हैं। मैट्रिक्स के अंदर कन्वर्ट करने के बाद आपके पास सारे के सारा डेटा जो है वो रन हो जाता है। I just wanted to show you something, let me see, मेरे पास एक एग्जांपल थी cnn की, which if I click here, yes, if you look closely to this image, यहाँ पे अगर गौर करें ये एक डेटा है अट्ठाईस बाई अट्ठाईस का। इसने क्या किया, पहली कॉन्वोल्यूशनल लेयर निकाली, उससे कुछ यहाँ पे प्रोसेसिंग की, फिर दूसरी आई पूलिंग की लेयर, फिर आई कॉन्वोल्यूशनल लेयर, फिर पूलिंग की लेयर आई। एट द एंड सारा का सारा कुछ फ्लैट हो गया सिंगल लेयर के अंदर, और आगे आपके पास फुली कनेक्टेड neural network जो है वो बन गया। सो, आपने क्या करना है, इनपुट देने के बाद आपका मेन मकसद है कि आपको वन डायमेंशनल अरे के अंदर सारे का सारा फ्लैटन डेटा मिलना चाहिए इंस्टेड ऑफ मैट्रिक्स। तो cnn वही काम करता है और आपको इमेजेस को फ्लैटन डेटा के अंदर कन्वर्ट करके देता है। अब इसके पीछे कौन-कौन सी थ्योरेटिकल पार्ट्स हैं, इंशाल्लाह इसको भी हम देखेंगे। आपकी एक छोटी सी असाइनमेंट अब यहाँ पे ये है कि आपने convolutional neural network को और भी अच्छे तरीके से अंडरस्टैंड करना है। एक्सप्लोर द इंटरनेट, हमारे codanics के ऊपर भी काफ़ी वीडियोस पड़ी हुई हैं, और आज रात को इंशाल्लाह मैं फर्दर लेक्चर जो रिकॉर्ड करके उसको अपलोड भी कर दूंगा वेबसाइट के ऊपर, which you can see in the link, on the link in the description, और वहाँ पे जाके आपको convolutional neural network के बारे में पूरी की पूरी जानकारी मिल जाएगी। अभी के लिए इतना ही। आई एम होपफुल कि आपको neural network की कुछ समझ आ रही है, और अभी आज के लिए जितना लेक्चर मैंने दिया इसको डायरेक्टली मैं नोटबुक पे इसलिए लेके गया हूँ ताकि आप प्रैक्टिस करें और ख़ुद से भी थोड़ा सा सीखना स्टार्ट करें। आई नो कि I can explain it in in a better way, और मैं इसको अच्छे से स्लाइड्स बना के भी पेश कर सकता हूँ आपके सामने, but the thing is you have to learn by yourself as well most of the things, ठीक है, not some of the things but most of the things. अब इस वजह से आज के लेक्चर इतना ही, और इसे मैं यहीं पे ख़त्म करता हूँ, और मैं इंशाल्लाह आज रात को दोबारा से, अ, रिकॉर्डिंग करके आपको अपलोड कर दूंगा lectures on convolution and neural network, which will help you a lot. अपना ख्याल रखें, एंड अगर लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया please do it. Take care and अल्लाह निगहबान।